हेलो फ्रेंट्स अब हम आगे के मैन्यू देखेंगे इंसर्ट मैन्यू इंसर्ट मैन्यू पे हमें क्या-क्या टूर्स मिलेंगे तो चलिए देखते क्या-क्या टूर्स मिलेंगे तो इंसर्ट मैन्यू के अंदर हम पिक्चर ले सकते हैं अपने वर्ट पेस पे हम सेप ले सकते स्मार्ट ले सकते हैं, word art, header, footer, symbol, equation and table तो हम मेन्यू के बाद अब हमारा दूसरा मेन्यू है insert और insert menu के help से अब हम picture पे, save पे, smart art पे, table पे बहुत सारे काम कर सकते हैं तो चलिए हम सबसे पहले देखते हैं table, how to work with table, अब table पे हम काम कैसे कर सकते हैं word के page पे अभी तक हम लोगोंने थी प्लेटर टाइप किया था ना, आज हम table भी लेंगे और table के उपर भी बहुत साई work कर सकते हैं कैसे, तो चलिए चलते word के page पे, यह चेक करने के लिए table के work होगा कैसे यह हमारा word page और आज हमारी menu, insert यह हमारा insert menu और इसे सबसे पहले tools हमारे पास आ रहा है table, add a table, तो यह हमारा सबसे पहला table, हमने जैसे table पे क्लिक किया यह table आपके पास दिख रहा है, तो यह table पे जवार आई यह इतने सारे columns है और यह row है, आप जितने row columns select करेंगे, आपके page पे देखिए, वो display सो कर रहा है वो आता चला जाएगा, तो आप जितने column या row select कीजे, देखिए आपके page पे पे वो आता चला जा रहा है, अच्छा, यहाँ पे जितने columns available है, इसके अलावा भी आपको बहुत सारा चाहिए होता, तो आप कैसे लाते हैं, है ना, जैसे यहाँ पे आपके पास है only 10 और 11 something, त अगर 8 से जादा आपको row चाहिए होता, तो आप कैसे insert करते हैं, तो simple आप फिर insert table पे चले जाते हैं, और आप यहाँ पे number of column type कर सकते थे, और number of row, आप जितने row column type करेंगे, तो इसली आपके पास आ जाएगा, for example, चली हम type करते हैं, हमारे पास 11 था ना, हम यहाँ पे टाइ आपके ला सकते हैं, तो okay कर दीजे, जितने row columns के number आपने पूर किये थे, हुआ गये, जैसे हमने इस पे देखा था, यह आपके पास इतना ही column थे, और row चेवल इतने थे, बढ़ हमने इससे जादा लिया आया ना, उसके लिए insert table, ठीक है, आपको यह, एक sequence में छोटा करा सकते हैं, ठीक है, यह आपके उपर एक table की उपर एक four arrow, इसके help से आप table को move करा सकते हैं, तो यह आपका table, अगर आपको extra row column चाहिए, तो आप कैसे ला सकते हैं, मैंने यह बताया आपको, खिलालम इसे cut करते हैं, हम छोटे से table पर work करेंगे, तो insert table, यह हमारे पास दो column और यह दो row, simple यह हमने four select किया है, two row, two column, two row, इसे एक sequence में हमें बड़ा चोटा करना है, side में square box, उस्ते करसर रखें, double arrow आएगा, left click press करके, आप उसे increase या decrease, easily करा सकते हैं, तो यह जो सारे cell है, वो एक sequence में चोटे या बड़े हो गया है, इसे अगर आपको page में कहीं move कराना है, यह आपका four arrow, इसे आप press कीजे, mouse से left click, और इसे easily कहीं भी move करा सकते हैं, ठीक है, एक sequence में छोटा बड़ा करने के लिए, white color के square से, और move कराने के लिए इसे, अब हमें इस पे अगर कुछ type करते हैं, यह से हम इस पे type करते हैं, table number one, इस पे हम type करते हैं, table number two, और हमें table number three, four धी type करते हैं, बट यह तो हमारा two खतम हो गया, इसके आगे हमें three, four चाहिए था, इस पे हम नहीं आएंगे, इस पे मतलब column number one, two हुआ, आप row number यह लगे, अब हम चाहते हैं कि हमारा और column हो, तो क्या हम table पे और editing कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, आप इस table को flag कर ल उसी पे आप right click कीजे, देखें, आपके पास एक option आ रहा है, right click option keys होता ही है, insert, अभी आपसे पूछ रहा insert column करना है, left side और right side, या फिर row चाहिए, above, या बिलो, या फिर insert cell number चाहिए, तो आपके पास बहुत सारे option, अगर आप left click कीजेगा, ये सारे table आपके left side भी insert हो हमने left side भोला था, हमारा left side ये है, वापस अगर हम इसे right side चाहिए, तो क्या कर सकते है, select तो ये है ही, right click करके insert से जाके side side ले सकते है, इतने table थे, इतने field से आ गया, बत्त परिशान नहीं होना है, अगर number of cell, number of row column अगर आपके पास कम भी पढ़ते है, तो आप इसके mouse में right click की help से insert करा सकते हैं, बर सबसे important आपको इसे select करना होगा, select करने के बाद आपको right click करना होगा, जिन आपको जाना होगा insert और insert पे आपके different menu, row के लिए भी, column के लिए भी insert cell number चाहिए, वो आपके पूछेगा, shift right side करना है, down करना है, entire जितना है उतना और चाहिए, जो आपको कर क्यों के कीजे, आपके पास वो वापत आजाएगा, ठीक है, तो यह हमने आज insert से सीखा table लेना, तो क्या आप हम table पे इडिटिंग ही कर सकते हैं, table number, column number, increase, decrease करा सकते हैं, या कोई और काम भी, तो हम table पे बहुत सारे काम कर सकते हैं, एक sequence में increase, decrease को सीखा, move कराना को सीखा तो हम table पे color fill कर सकते हैं, इस setting के बारे हमने पढ़ा था ना, यह line पे भी color fill कराता है, और table पे भी, तो इस पे click करेंगे, आपको जो color चाहिए, आपको लीजे, आपके cell पे वो color आजाएगा, आप हर cell पे different color fill करा सकते हैं, इस setting tools के help से, तो आपने हर table पे अलग-लग color कराना ह आप color कराएगे, या फिर आपको लगता है कि आपको picture, आपको table पे picture डालना है, तो आप उस पे cursor रखें, लेखें, वर्ड पे हम लो क्या करते हैं, पहले बोलते है, selection ज़रूरी है, जिब select होगा, तभी इस पे आप कोई काम कर सकते हैं, इस increase कराने का, इसे color करने का, तो table प इसे पिक्चर भी आता है, हमने picture ले लिया, पिक्चर के, कुछ picture लेते हैं हम, और उस पे हम table पे feel कराते हैं, ये check करने के लिए, कि क्या cell पे भी picture feel हो सकता है, जैसे ही हमने picture select किया, और हम इस पे एक picture select किया, और हम insert कर देते हैं, बट हमेसा ध्यान दीजेगा, जब भी आप आप टेबल पे कोई picture insert कराएंगे न, वो table के अनुसार तो कभी नहीं आएगा, या तो उससे काफी बड़ा, या फिर काफी छोटा आएगा, तो आप उसको set करना must है, picture selection dot से पता चलता है, picture के side side में dot आ रहे हैं, मतलब picture जो है, वो select है, तो जैसे हम लोग table को shift कर रहे थे न वाइट वाले box से, वैसी हम लोग इसके box से इसको भी increase या decrease करा सकते हैं, देखी, ये picture हमने बहुत छोटा कर दिया, मतलब ये काफी बड़ा आ रहा था, बटिय हमें चाहिए था, सिर्प table पे, तो ये हमने इसे छोटा कर दिया, तो हम table पे shift color ही नहीं डाल सकते हैं, उसके picture और जो हमने table पे picture डाला है कि उसके उपर भी हम type कर सकते हैं, इस पे तो easily कर सरा रहा था, हमने typing बहुत easily कर दिया, आप interface करके मैं नीचे line पे भी typing कर सकती हूँ, बट picture पे ज़से click कर रही हूँ, तो ये तो select हो जा रहा है, तो अगर आपको picture के उपर लिखना है, तो मतलब आपको इसको free कराना होगा, इसके बारे में नोट समागे परेंगे, मैं एक छोटा सा आपको बताती हूँ, इसे पिक्चर को select करने के बाद आप इसी पे right click कर लिजे, then आप test wrapping और behind text कर लिजे, पिक्चर के उपर ही right click करके test wrapping और behind text, ये आपके picture को free कराता है, अब इसके help से आपको ये भी समझने आएगा, कि picture का size कितना बाहर था, लेकिए picture टेबल से काफी बाहर था, तो free कराने के बाद picture अपने actual save size में डिखता है, क्यों table पे बिल्कुल अच्छे से feel है, या फिजादा या कम है, अब आप इसके space बार प्रेस कीजे, अब आप इसके जो भी type करें तो picture के उपर इस टेप आपका थोड़ा सा right click के साथ डिखने के लिए, ठीक है, तो आप टेबल पे picture भी fill करा सकते हैं, और color भी fill करा सकते हैं, आप उसके उपर type भी तो ये आपका एक छोटा सा tools, insert menu के अंदर, table लेना, then आप insert कर सकते हैं, cell लेने के बाद extra fill, picture और color भी डाल सकते हैं, अब हम चलिए देखते कि क्या हम इसे merge कर सकते हैं, means हम चाहते हैं, ये जो table है, ये चार cell पे ना रहे, एक ही cell हो जाए, उपर के ये जो है, ये ठीक है, ये चार cell है, मुझे चाहिए table 1, 2, 3, 4, इधर में 5, 6, 7, 8, बट ये मुझे एक line पे 9 चाहिए, तो क्या ऐसा हो सकता है, तो बिल्गूल हो सकता है, आप इसे select कर लिजए, आप को जितने cell को merge करना है, आप इसे select कर लिजए, लिन आप right click कीजे, और आप चले चाहिए, merge cell पे, ये आपका एक option आ रहा है, right click करने पे merge cell, अप just इस पे click कीजे, देखे इसने आपके cell को merge कर दिया, मतलब आ यसी अगर आप इन दो सेल को केवल मर्ज करना चाहते हैं, आप इन दोनों को ही केवल फ्लग कीज़ें, इन ही पे आप क्या प्रेस करेंगे, राइट क्लिक, कहां चले जाएंगे, मर्ज देल के, तो केवल ये दो सेल आपके मर्ज हो गया, तो मिंस आप जो भी टेबल दीचे, आप उस्ते न्यूज रॉ कॉलम इंसर्ट करा सकते हैं, उसे आप मर्ज भी करा सकते हैं, आप उस्ते कलर भी फिल कर सकते हैं, पिक्चर भी फिल कर सकते हैं, उस्ते आप टाइपिंग भी कर सकते हैं, फिम्पल टैक्स लिख सकते हैं, टैक्स लिखने के बाद उस्ते कलर युके लेस्ट थैंक यू